सबसे बड़ा पाप कौन होता है तो शास्त्रों में पाप तो तमाम गिनाए गए हैं लेकिन पांच महापाप होते हैं सोने की चोरी करने वाला और ब्राह्मन जो सदाचारी शास्त्रवेद का ग्याता हो उसकी हत्या करने वाला और गुरु की पत्नी के प्रति दुर्भावना करने वाला और शराप पीने वाला नंबर चार और इन पापों में हेल्प करने वाला ये नमबर पांच ये पांच प्रकार के महापाप हैं इन पांच महापापों से बड़ा एक पाप और है उसको कहते हैं नामा पराध पाप हरी गुरु में दुर्भावना करना निंदा सुनना निंदा करना मन या बुद्धी से उनमें दोश देखना ये सब नामा पराध हैं भगवान के नामों में छोटा बड़ा मानना भगवान के अवतारों में छोटे बड़े की बुद्धी करना ये सब नामा पराध कहलाते हैं यानि भगवान उनका नाम उनका रूप उनका गुण उनकी लीला उनके धाम उनके संथ ये सब एक हैं ये ना समझ करके जो भेदभाव रखता है या निंदा सुनता है या सोचता है या करता है निंदा ये सब नामा पराध है इसका प्राइश्चित नहीं होता दंड भोगना ही पड़ता है